हेलो दोस्तों, आज की कहानी का नाम है चुड़ैल से हुआ सामना। मेरा नाम प्रतीक मिश्रा है। मैं वेस्ट बंगाल के एक गांव में रहता हूँ। मैं अभी इंजीनियरिंग का अभ्यास कर रहा हूँ और साथ में एक सोलो बाइक राइडर भी हूँ। मैं अक्सर छुट्टियों के दिन या फिर वीकेंड पर अपने बाइक लेकर लॉन्ग राइड पर जाता हूँ। एक दिन मेरे साथ ऐसी घटना घटी जिसे आज भी सोचता हूँ तो मेरे शरीर की रूह तक कांपने लगती है। आज से दो साल पहले की बात है, मैं बाइक लेकर कोलकाता लॉन्ग राइड पर गया था। रास्ता तीन दिन का था, इसलिए मुझे पहले से ही होटल बुक करनी पड़ती थी। एक बार एक बार रास्ते में मुझे बहुत भूख लग गई, इसलिए मैंने अपनी बाइक को साइड में पार्क किया और पास के नाश्ते के दुकान पर दो बड़ा पाव खा लिया। बाद में मैंने अपनी ट्रैवलिंग की शुरुआत की। कुछ समय बाद शाम को अचानक मेरा पेट बिगड़ने लगा। मैं होटल पे जा सकूँ इतना समय भी नहीं था, इसलिए मैंने पास के सुलभ शौचालय पे एंड यूज का उपयोग किया। वहीं पे मुझे किसी के पायल की आवाज़ सुनाई दी। मुझे कुछ अजीब सा लगा कि पुरुष के शौचालय में एक औरत का क्या काम। इसी समय वहाँ की लाइट चालू बंद होने लगी। मैं तो डर के मारे कांपने लगा। मेरे शरीर के रोंगटे खड़े हो गए। मैंने ज़ोर से आवाज़ लगाई, कौन है जो यह मजाक कर रहा है? बाहर निकल के तुझे छोड़ूंगा नहीं। थोड़ी देर बाद वहाँ सब ठीक हो गया। मैं जल्दी से बाहर निकलने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो वॉशरूम का दरवाज़ा नहीं खुल पा रहा था। मैंने चौकीदार को आवाज़ लगाई। उसने आकर देखा तो दरवाज़ा बाहर से खुला था। फिर उसने आवाज़ लगाई, दरवाज़ा खुला है, आप थोड़ा धक्का लगाएं। मैंने धक्का दिया तो दरवाज़ा खुल गया। मैं पैसा देकर बाहर निकला ही था कि फिर से मेरा पेट खराब होने लगा। मुझे वापस से खतरनाक वॉशरूम में नहीं जाना था, लेकिन कोई चारा भी नहीं था। इस कहानी का पार्ट टू सुनने के लिए कृपया हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।